हेलो एवरीवन, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने channel healeroftheages717tarot पे। मैं हूं प्रिया और मैं लेकर आ गई हूं आप लोगों के लिए फिर से एक और pick a card and pick an angel number reading लेके। और आशा करती हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और अपना ढेर सारा ख्याल रख रहे होंगे। सो आज मैं आप लोग के लिए जो रीडिंग लेके आई हूँ, इस रीडिंग में हम लोग देखेंगे कि नेक्स्ट 72 आवर्स, अगले 72 घंटे आप लोगों के लिए कैसे रहने वाले हैं, क्या कुछ आप लोगों के साथ यहाँ पे होने वाला है। सो ये जो 72 आवर्स का टाइमिंग है ना, ये बड़ा ही मतलब अभी का है, प्रेजेंट का है। सो यहाँ पे हम यही देखेंगे कि आपके प्रेजेंट के लिए, आपकी करंट एनर्जीज के बिहाफ पे आप लोगों के लिए क्या guidance है, अभी आपको क्या एक्शन लेना चाहिए, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, यूनिवर्स की तरफ से, डिवाइन की तरफ से आप लोगों के लिए क्या मैसेजेस हैं, क्या guidance है। एंड ये जो रीडिंग है डियर, ये टाइमलेस है, यानी कि जब भी, भी आप लोग देखोगे उसके नेक्स्ट 72 आवर्स की जो एनर्जीज होंगी वो इस रीडिंग में होंगी। ओके, सो यहाँ पे मैंने आप लोगों के सामने दो ऑप्शंस रखे हुए हैं। ऑप्शन फर्स्ट के लिए है यहाँ पे एंजल नंबर 555 एंड साथ में है यहाँ पे फर्टिलिटी। ऑप्शन टू के लिए है यहाँ पे एंजल नंबर 777 एंड साथ में है यहाँ पे लाइट। ओके, सो आप लोग को अपनी आंखें बंद करनी है, डीप ब्रीदिंग करनी है, ईश्वर को याद करना है। उसके बाद जो भी ग्रुप आपको ज़्यादा अट्रैक्ट करे आप उसको चूज़ कर सकते हैं। टाइम स्टैम्प्स नीचे आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। एंड गाइज याद रहे ये एक जनरल रीडिंग है, सो हो सकता है आप लोग के साथ रेजोनेट करे और हो सकता है ना भी करे। सो आप लोग एक ओपन माइंड सेट के साथ इस रीडिंग को देखिएगा। और अभी हम ऑप्शन फर्स्ट के साथ ही रीडिंग स्टार्ट करते हैं। हेलो ऑप्शन फर्स्ट, सो अगर आप लोगों ने फर्टिलिटी का कार्ड चूज़ किया है सो देख लेते हैं नेक्स्ट 72 आवर्स, अगले 72 घंटे आप लोगों के लिए कैसे रहने वाले हैं, क्या कुछ यहाँ पे आप लोगों के साथ होकर रहेगा, guidance है आप लोगों के लिए, क्या एडवाइस है। सो शफल कर लेते हैं cards. Option first, please universe guide me for option first. The hanged man, ये कार्ड पहले भी यहाँ पे नज़र आ रहा था। The devil, the high priestess, सारे ही मेजर अरकानास हैं यहाँ पे। एंड टू ऑफ वॉन्ड्स। अगर मैं आप लोग की करंट एनर्जीज़ की बात करूँ तो मुझे यहाँ पे आप लोग काफ़ी कंफ्यूज नज़र आ रहे हो, कहीं पे अटके हुए हो, कहीं पे फंसे पड़े हो, बहुत ज़्यादा अपनी लाइफ में ऐसा फील कर रहे हो कि जैसे स्टक से हो गए हो।
है ना। जो करना पड़ रहा है उसमें खुशी नहीं मिल रही, जो करना चाहते हो वो कर नहीं पा रहे हो। कुछ ऐसी सी सिचुएशन मैं आप लोगों के लिए यहाँ पे देख रही हूँ। काम भी कर रहे हो तो बहुत ज़्यादा मन से नहीं कर रहे हो, मतलब बुझा बुझा सा फील कर रहे हो, लाइफ में कुछ मिसिंग मिसिंग सा लग रहा है। कुछ लोगों को यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा हो सकता है डिप्रेशन भी हो रहा हो किसी चीज़ की वजह से, बहुत ज़्यादा फ्यूचर को लेके आप लोगों को टेंशन हो रही हो कि आगे क्या होगा, किस तरीके से होगा, कैसे चीज़ें एग्जीक्यूट करेंगी। यहाँ पे प्लानिंग्स भी कर रहे हो, बट हो सकता है कि प्लानिंग्स जो हैं वो जिस तरीके से आप करना चाह रहे हो उस तरीके से वो काम जो है वो आपके नहीं बन पा रहे हों। तो काफ़ी ज़्यादा मैं आपको उलझन सी में देख रही हूँ। आपकी करंट एनर्जीज यहाँ पे कुछ ऐसी ही हैं। कुछ डिसीज़न लेना है आपको लेकिन आप डिसीज़न ले नहीं पा रहे हो, है ना। बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। ऑप्शन फर्स्ट मैं आप लोगों को पहले ही बता दूं, सबसे बड़ी चीज़ पता है क्या है आप लोगों को यहाँ पे कि आपको अपने माइंड को ठीक रखना पड़ेगा। आपका माइंड जो है ना वो बहुत ज़्यादा इधर उधर भागता होगा, मूड ही बहुत जल्दी आप हो जाते होंगे, मूड स्विंग्स आप लोगों को रहते होंगे, जिसकी वजह से you know ऐसी सिचुएशन भी यहाँ पे हो सकती है जैसे आप आज का काम जो है वो डेली कल पर टाल देते हो, लेज़ी हो जाते हो, बॉडी में थोड़ा सा लेथार्जिक you know active नहीं रह पाती है, लेजीनेस बनी रहती है। मतलब करना तो बहुत कुछ है, करने को बहुत कुछ है, लेकिन ऐसा होता है कि कुछ भी नहीं हो पाता है। जैसे कभी-कभी होता है ना, सब ऐसा मेरे साथ होता था, जैसे कभी-कभी मुझे बहुत सारा होमवर्क मिल गया स्कूल वगैरह में, तो कुछ भी करने का मन नहीं करता था, मैं कुछ भी नहीं करती थी। मतलब कुछ वैसी सिचुएशन मैं आप लोगों के लिए देख रही हूँ कि करने को बहुत कुछ है लेकिन जो बहुत कुछ इकट्ठा हो गया है इसकी वजह से कुछ भी नहीं कर पा रहे हो। यहाँ पे जैसे मैंने आप लोगों से कहा, guidance आप लोगों के लिए ये है कि अपने माइंड को स्टेबल रखो, अपने माइंड को फोकस रखो, कंसंट्रेट रखो, एक बार में एक ही काम करो, प्रॉपर अपना शेड्यूल बनाओ कि आज मुझे ये काम ख़त्म करना है, कल ये करना है, तरसों परसों ये करना है। इस तरीके से चीज़ें आपको यहाँ पे मैनेज करनी पड़ेंगी। जितनी कमिटमेंट आप फिक्स करो ना, सपोज़ आज जैसे आप स्टडी भी कर रहे हो ना, तो मैं ऐसे ही करती थी कि मैं पूरा अपना रूटीन बना लेती थी कि आज जैसे मुझे ये चैप्टर्स फिनिश करने हैं, आज ये करने हैं, आज ये करने हैं, आज ये करने हैं, और फिर मैं पूरा वो रूटीन फॉलो करती थी। जैसे जब एग्ज़ाम आने आने वाले होते थे या कुछ भी होता था ना, तो वही यहाँ पे कहा जा रहा है कि अपना प्रॉपर शेड्यूल बनाओ, अपनी चीज़ों को मैनेज करो और खुद से कमिटमेंट करो कि जितना काम मैं करना डिसाइड करूँगा उतना मैं करूँगा, करूँगी, हर हाल में करूँगी। यहाँ पे आप लोगों के लिए फ़िलहाल ना मेडिटेशन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप लोग के मन में ना बहुत तरीके के सवाल उठ रहे हैं, आप कुछ भी कर रहे हो, कुछ भी काम कर रहे हो, मैं क्यों कर रहा हूँ, मुझे क्या हासिल होने वाला है, ये करने से मेरा भला होगा कि नहीं होगा। बहुत सारे वेरियस वेरियस मुझे यहाँ पे आप लोगों के क्वेश्चन समझ में आ रहे हैं।
अगर आपको फैक्ट बताऊं तो सारे क्वेश्चंस जो हैं वो आपके काम के नहीं हैं। कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो बस आपके मन की you know मतलब फालतू के क्वेश्चन हैं। अगर मैं डायरेक्टली बोलूँ तो हर क्वेश्चन पे you know जोर देना आप लोगों को ज़रूरी नहीं है, ठीक है। अभी यहाँ पे ये तो मैंने बता दिया कि क्या कुछ हो रहा है, अभी करना क्या है, है ना। guidance यहाँ पे देखते हैं। Option first, next 72 hours कैसे रहेंगे, क्या कुछ होने वाला है। Option first, two of cups, strength, queen of swords. मैंने कहा ना डिसिप्लिन, वही है यहाँ पे। डिसिप्लिन में भाई रहना आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट 72 आवर्स की मैं बात करूँ तो सिचुएशन भाई आप लोगों की बदलेगी। यहाँ पे अभी जिस तरीके से चीज़ें आपकी लाइफ में चल रही हैं ना, मैं देख रही हूँ कि पास्ट एक वीक की एनर्जीज आप लोगों की ऐसी ज़्यादा चल रही होंगी। आप अपनी सिचुएशन में चेंज करोगे। इसके लिए मुझे यहाँ पे आप लोग ऐसा भी हो सकता है कि आप कोई वर्कआउट वगैरह करना स्टार्ट कर दो, आप जिम के लिए बात कर लो किसी से, या आप अपना कोई स्पेशल रूटीन फॉलो करने लग जाओ, आप कोई अपना डाइट का पैटर्न फॉलो करना शुरू कर दो। ये एनर्जीज मुझे यहाँ पे नज़र आ रही हैं। जो भी लोग यहाँ पे रिलेशनशिप में हैं वो अपनी लव लाइफ को लेके थोड़ा सा, किसी बात को लेके थोड़ा सा टेंशन में रह सकते हैं। सपोज़ um, आपके पर्सन को कोई प्रॉब्लम चल रही है, वो किसी you know अपनी करंट एनर्जीज उनकी थोड़ी सी गड़बड़ाई हुई है, तो जैसे आप उनको सपोर्ट कर रहे हो, आप उनको हेल्प कर रहे हो, वो चीज़ मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है। और जो भी लोग सिंगल हैं उनको अपना पता नहीं है खालीपन शायद थोड़ा खलने वाला है, या चीज़ें थोड़ी सी ऐसे रहेंगी कि क्यों पास्ट में कुछ था तो वर्कआउट नहीं करा, क्या रीज़न रहा, कुछ चीज़ें इस तरीके से आपके माइंड में चलने वाली हैं। नेक्स्ट 72 आवर्स आप लोगों के लिए जो रहेंगे, जो मैंने अभी यहाँ पे guidance दी थी ना आपको कि अपना अपना शेड्यूल बनाओ, चीज़ों को मैनेज करो, डिसिप्लिन लेके आओ, जितना काम आप करने का कमिट कर रहे हो उतना कमिटमेंट को पूरा करो, वही चीज़ें मुझे यहाँ पे आप लोगों के लिए दिखाई दे रही हैं। यहाँ पे दी व्हील की एनर्जी है, दी व्हील ऑफ फॉर्चून की एनर्जी है, और जो है बदलाव की एनर्जी कि अभी अपना मन पक्का कर लोगे आप लोग कि मुझे बदलाव चाहिए, मुझे चेंजेस चाहिए, और उसके लिए ही मेहनत करोगे, एफर्ट्स करोगे। ये एनर्जीज यहाँ पे मुझे आप लोग की पिक हो रही हैं। कुछ ना आपको फालतू के एडिक्शंस लग जाते होंगे ऑप्शन फर्स्ट। फालतू के एडिक्शंस जैसे कैसे, जैसे कि कोई सीरीज़ देखने का एडिक्शन लग गया, चाय कॉफ़ी बहुत ज़्यादा पीने का एडिक्शन लग गया, पर्टिकुलर कोई सैड सॉन्ग सुनने का एडिक्शंस लग एडिक्शन लग गया, उसकी वजह से आपका मन डाइवर्ट होता होगा। लेकिन नेक्स्ट 72 आवर्स में अगर ऐसा कुछ भी है, आप अपनी उस एडिक्शन को you know just tata bye bye बोलोगे, क्योंकि यहाँ पे डेविल के नीचे ही स्ट्रेंथ का कार्ड आया है। अपनी वीकनेस को ही अपनी स्ट्रेंथ में कन्वर्ट करोगे। सिंपल मीन्स यहाँ पे ये नज़र आ रहा है मुझे। काफ़ी ज़्यादा मोटिवेटेड आप लोग रहोगे अपनी लाइफ को लेके, एंड uh, काफ़ी ना पावरफुल मैं यहाँ पे आप लोगों को फील कर पा रही हूँ, मतलब हाई वाइब्रेशन में आप लोग रहोगे, अपने आगे को लेके प्लान्स बनाओगे, ऑप्शन बी अपने साथ लेके चलोगे कि अगर ऑप्शन ए, अ, मेरे लिए वर्क नहीं करता है तो मेरे लिए ऑप्शन बी क्या होना चाहिए। इन चीज़ों के ऊपर मैं आप लोगों को काम करते हुए देख रही हूँ। देखो एमेथिस्ट ना आप लोगों के लिए बहुत अच्छा क्रिस्टल रहेगा, क्योंकि आपको अपने माइंड को ही बस काम पे लगाना है, बाकी आप सब कुछ कर लोगे, बस आप मूडी हो जाते हो ना तो थोड़ा सा उस पे ही काम करने की आप लोगों को ज़रूरत है। तो एमेथिस्ट आप लोगों के लिए बहुत अच्छा रहेगा, बेस्ट रहेगा आपके लिए, आपका फोकस अच्छा करेगा, आपका कंसंट्रेशन अच्छा करेगा, आपकी डिसीजन मेकिंग पावर अच्छा करेगा। बहुत सारे लोगों को यहाँ पे ये भी है कि मैं अपना थर्ड आई चक्रा को एक्टिवेट कर लूँ, तो उसको बैलेंस करने में देखो ऐसा नहीं होगा कि आप ब्रेसलेट पहन लोगे तो आपका थर्ड आई चक्रा जो है वो एक्टिवेट ही हो जाएगा, लेकिन आप उसकी एनर्जीज को बैलेंस कर पाओगे, ठीक है। चलिए अभी कुछ और भी कार्ड्स देखते हैं। विजडम का कार्ड गिरा है यहाँ पे, पर मैं शफल करके ही लूँगी। Option first, rest and rejuvenate. अपनी एनर्जीज को भाई सिंपल मैसेज है कि रिजुविनेट करो, रेस्ट करो। बहुत ज़्यादा कुछ खिचड़ी माइंड में पक चुकी है, बहुत कुछ माइंड में भर चुका है, सो ये रेस्ट एंड रिपेयर वाला टाइम है आप लोगों के लिए। थोड़ा सा रेस्ट करो, रिलैक्स करो और फिर वापस से काम पे लग जाओ, ठीक है। ये चीज़ कही जा रही है। कभी-कभी हमें एक स्टेप बैक भी लेना पड़ता है एक लंबा यू नो चलने के लिए, लंबा मतलब देर तक चलने के लिए थोड़ा सा स्टेप बैक लेके थोड़ा सा रिलैक्स करना पड़ता है। तो वही यहाँ पे मैसेज है। अगर मन नहीं लग रहा है ना तो थोड़ी देर के लिए खुद को रेस्ट ही करने दो, क्योंकि बहुत सारा काम हो रहा है ना यहाँ पे, उसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा ना ऐसा मतलब थका थका सा फील कर रहे हो, है ना। हार्मनी नंबर सिक्स, रिलेशनशिप को लेके थोड़ा सा कोई आ, कुछ रह सकता है नेक्स्ट सेवेंटी टू आवर्स में, या तो परेशान हो सकते हो या बहुत सारे लोग भाई अपने पर्सन के साथ मीटिंग भी कर सकते हैं। जो भी लोग काफ़ी दूरी पर रहते हैं, लॉन्ग डिस्टेंस पे रहते हैं, काफ़ी समय बाद अगर आप मिलना चाह रहे हैं तो आप अपने पर्सन से मिल सकते हैं। ये टाइम यहाँ पे ऐसा है, ये एकदम सडन ही होगा जो भी कुछ होगा। अवेयरनेस नंबर वन, एंड यहाँ पे सी हाई प्रीस्टेस का भी कार्ड है। आप लोग की अवेयरनेस बढ़ रही है ऑप्शन फर्स्ट, यूनिवर्स को लेके, यूनिवर्स की एनर्जीज के साथ आपका कनेक्शन बहुत अच्छा हो रहा है। एक चीज़ यहाँ पे ये कही जा रही है कि अपनी लाइफ में मैनिफेस्टेशन को लेके आइए। अगर आप लोगों ने कभी भी मैनिफेस्टेशन ट्राई नहीं किया है सो मैनिफेस्टेशन को ट्राई करो, मैनिफेस्टेशन टेक्निक्स के बारे में जानो, एफर्मेशंस के बारे में जानो और आप मैनिफेस्ट करो, अपने ऊपर काम करो, ठीक है। एफर्मेशंस बनाओ अपने लिए और एक एक एफर्मेशन के साथ आप लोग काम करो, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा एंड आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट भी मिलेगा। Option first, Moon energy, surrender to the natural ebb and flow of life. If you are feeling confused, this fairy comes to calm emotions and reassure you that peace of mind is possible. And यही तो आप लोगों को चाहिए। और क्या चाहिए? ऑप्शन फर्स्ट यही आप लोगों को चाहिए। थोड़ा सा इमोशनल यहाँ पे कुछ ना कुछ हो रहा है, कंफ्यूज्ड फील कर रहे हो एंड यहाँ पे भाई आप लोगों की हेल्प की जा रही है। ये यूनिवर्स आपकी मदद कर रहा है, यूनिवर्सल एनर्जीज आपकी हेल्प कर रही हैं। आपको बस वो हेल्प को ना रिसीव करना है और आप उस हेल्प को कैसे रिसीव करोगे? बस अपने मन को शांत करो। आप जब मेडिटेट करोगे आपको आपके सवालों का जवाब जो है वो ज़रूर मिलेगा। आपको डायरेक्शन क्या लेनी है, आगे एक्शन क्या लेना है, किस डायरेक्शन में जाना है, आपको ये ज़रूर समझ में आएगा। अपने माइंड में you know peace of mind, शांति लेके आओ। बहुत कुछ खिचड़ पिचड़ खिचड़ पिचड़ यहाँ पे हो रही है, अपने मन को थोड़ा शांत रखने की आप लोगों को ज़रूरत है। एंड इसीलिए मैंने आपको एमेथिस्ट सजेस्ट किया था। ओके, सो यहाँ पे दो कार्ड आना चाहते हैं। Shine from within, look are only skin deep. True beauty shines from within. It's time for you to shine. This is the time for self-acceptance and for revealing your true beauty. तो यहाँ पे वही आपसे कहा जा रहा है कि अपने अंदर से शाइन करो। You know, बाहरी सुंदरता तो सबकी है ही, लेकिन असल में सुंदर वो है जो अंदर से सुंदर है, जिसका दिल खूबसूरत है, जिसके थॉट यू नो जिसके विचार खूबसूरत हैं, जो अपने साथ साथ सबका अच्छा सोचता है, सबका भला सोचता है। और ये जो टाइम है ऑप्शन फर्स्ट आप लोगों के लिए शाइन करने का टाइम है। यहाँ पे अपने आप को रेस्ट, थोड़ा सा रेस्ट लो, कुछ खुद को रिजुविनेट करो। बहुत काम आप लोगों को करना है, बहुत आगे आप लोगों को जाना है। Go outside, it's time to go outside, tune into the powerful peace of nature. Again peace की बात कही जा रही है, मन की शांति बहुत ज़रूरी है आप लोगों के लिए। Wherever you are and feel at one with your habitat. तो यहाँ पे आप लोग नेचर के साथ थोड़ा सा कनेक्ट करो। कोई ऐसी जगह है पर्टिकुलर जहाँ पे आपको जाना बड़ा अच्छा लगता है, आपके मन को बहुत सुकून मिलता है, ऐसी जगह आप ज़रूर जाएं, ठीक है। ये आपसे कहा जा रहा है। अपने आप को रिपेयर करो। जहाँ के जा, जहाँ पे जाके आप बहुत ज़्यादा फ्रेश फ्रेश फील करते हो ना, ऐसी जो भी आपकी फेवरेट फेवरेट जगह हो वहाँ पे आप ज़रूर जाओ, ठीक है। यहाँ से और देखते हैं लास्ट क्या guidance है ऑप्शन फर्स्ट।
Peaceful resolution unlikely. So यहाँ पे कहा जा रहा है कि चीज़ों का पीसफुल रेजोल्यूशन निकालें। इन केस अगर कुछ भी प्रॉब्लम चल रही है, कुछ भी कंफ्यूजन चल रही है लाइफ में, कुछ लोगों को लेके कुछ कुछ भी प्रॉब्लम्स अगर यहाँ पे हैं, तो शांति से, अगेन पीस की बात कही जा रही है कि लड़ाई झगड़े से नहीं, पीसफुल रेजोल्यूशन यहाँ पे निकालना है। एक डीप कन्वर्सेशन की यहाँ पे नीड है। अनलाइकली का कार्ड है तो ज़रूरी नहीं है कि चीज़ें हमेशा हमारे अकॉर्डिंग ही हों, ठीक है। इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना चाहिए। ऑप्शन फर्स्ट, स्टेप बैक लीजिए, थोड़ा सा रेस्ट करिए, रिजुविनेट करिए, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अपनी एनर्जीज़ को you know refresh करना एक तरीके से आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ओके, उसके बाद ही आपका काम में मन लगेगा, आप सब कुछ अच्छे से करोगे। सो ऑप्शन फर्स्ट ये है आप लोगों की रीडिंग। आई होप आप लोग को अच्छी लगी हो। comments करके अपना फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। अच्छी लगी हो इसको लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। एंड मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए bye. Hello option two. So अगर आप लोगों ने एंजल नंबर ट्रिपल सेवन एंड साथ में लाइट का कार्ड चूज़ किया है, सो देख लेते हैं नेक्स्ट सेवेंटी टू आवर्स, अगले बहत्तर घंटे आप लोग के लिए कैसे रहने वाले हैं, क्या कुछ यहाँ पे आप लोग के साथ होने वाला है एंड साथ में क्या guidance है, एडवाइस है। सो शफल कर लेते हैं cards. Option two, please universe guide me for option two. The hanged man, strange option first का पहला कार्ड भी दी हैंग्ड मैन था। Okay, nine of swords, four of wands, ten of swords. Hmm current energies की अगर मैं आप लोगों की बात करूं, ऑप्शन टू काफ़ी पेन में हो, काफ़ी कुछ खोने का पेन है, काफ़ी कुछ खोने का दुख है। मन में पास्ट की चीज़ें बहुत ज़्यादा आपको याद हो, आ रही होंगी, उसने ऐसे किया, उसने वैसे कर दिया, ऐसा क्यों नहीं हुआ, क्या गलती हो गई, क्या, बहुत सारी चीज़ें आप लोगों के माइंड में चल रही हैं। ऐसा लग रहा होगा आपको शायद कि लाइफ में कुछ भी नहीं है, सब कुछ ख़त्म हो गया है। काफ़ी ज़्यादा परेशान होंगे, हो सकता है रात में भी नींद नहीं आ रही हो, रात को भी बहुत ज़्यादा एनजाइटी हो रही हो, पैनिक अटैक्स आप लोगों को आ रहे हों, और जस्ट यहाँ पे दी हैंग्ड मैन की सिचुएशन ऐसी है कि समझ में नहीं आ रहा कि आगे क्या करना है, आगे किस तरीके से करना है, कहाँ वो रोशनी आप लोगों को मिलेगी, कहाँ वो सक्सेस आप लोगों को मिलेगी, चीज़ें आगे किस तरीके से एग्जीक्यूट होंगी, आगे सब कुछ सही किस तरीके से होगा। इसलिए भी ऐसा हो सकता है भाई कि किसी का दिल टूटा हो, कोई एग्ज़ाम आपने दिया हो वो क्लियर नहीं हुआ हो, जिसकी वजह से सारी सिचुएशंस यहाँ पे हुई हो। हालांकि यहाँ पे फोर ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी भी है, तो ये कार्ड बता रहा है कि स्टिल कोई ना कोई सेलिब्रेशन आप लोगों की लाइफ में हो सकता है। आ, किसी की शादी है, किसी की बर्थडे पार्टी है, कोई सेलिब्रेट कर रहा है, या आप किसी सडन आपको किसी ट्रिप पे जाने का you know offer आ गया तो आप वहाँ पर घूमने जा रहे हो, लेकिन आप इंजॉय भी कर रहे हो, आप काफ़ी सारे लोगों से भी घिरे हुए हो, लेकिन अंदर से काफ़ी ज़्यादा लोनली फील कर रहे हो, यानी कि सबके साथ हो, जैसे दिन में कोई पार्टी है, रात को घर आके भाई रो रहे हैं, बाथरूम में जाके रो रहे हो, किसी को पता नहीं चल जाए, कुछ ऐसी सिचुएशन है, मतलब सब कुछ चल रहा है लेकिन अपनी लाइफ से खुश नहीं हो। और आपको ये भी जानना है कि जो खुशी आप चाहते हो, जो खुशी आप डिज़र्व करते हो, वो आपको मिलेगी, नहीं मिलेगी, कैसे मिलेगी, कब मिलेगी। बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी उलझने हैं। आपको ऐसे भी लगता होगा कि कोई मैनिफेस्टेशन कर लो कुछ नहीं होता है, हीलिंग कर लो कुछ नहीं होता है, हम पे तो कुछ वर्क नहीं करता है, मतलब आपको ऐसा भी लगता होगा कि हमारे साथ कुछ भी नहीं अच्छा हो रहा है, है ना। तो ये कुछ ना कुछ बहुत बड़ा ब्लॉकेज आपके साथ है। मैं इसकी रीडिंग अगर मैं बोलूँ तो बहुत ज़्यादा डेप्थ में जाके पता करना पड़ेगा कि ऐसा क्यों है, लेकिन मैं आपको थोड़ी बहुत guidance अभी मैं बताऊंगी, डोंट वरी, ठीक है। देखते हैं नेक्स्ट सेवेंटी टू आवर्स में क्या कुछ होने वाला है एंड किस तरीके से आप इस ब्लॉकेज को रिमूव कर सकते हो। मैं एडिशनली आपके लिए ये भी देखूंगी। द व्हील, भाई ऑप्शन फर्स्ट में भी द व्हील का कार्ड था, बट वो लास्ट में था। King of sword, page of pentacles. आप लोग बहुत ज़िद्दी हो आप लोग, मैं बताती हूँ, कभी कभी रुको ज़रा, मैं ये भी देख लेती हूँ पहले, फिर भी बता। ओके देखो ऑप्शन टू, आप लोग ना एक बार अपने माइंड में कुछ चीज़ों को फिक्स कर लेते हो। फॉर एग्जांपल जैसे कि ना आपने किसी चीज़ को मैनिफेस्ट किया, फर्स्ट टाइम आपने मैनिफेस्ट किया और वो चीज़ मैनिफेस्ट नहीं हुई। देखो ज़रूरी नहीं है कि हम फर्स्ट टाइम में कुछ मैनिफेस्ट करें तो वो हो ही जाए। मैंने भी कुछ मैनिफेस्ट किया था, ये ट्रू मेरी स्टोरी है, वो बिल्कुल मैनिफेस्ट नहीं हुआ। मैंने फर्स्ट टाइम अपना विजन बोर्ड भी बनाया, वो बिल्कुल फेल हुआ। मतलब you know पहली पहली बार है तो चीज़ें ज़रूरी नहीं है कि हो ही जाए। और फिर आपने क्या क्राइटेरिया बना लिया, मैनिफेस्टेशन बेकार है, ठीक है। कुछ इस तरीके से चीज़ें आपके साथ हुई हैं।
और अपने ना जज कर लिया है चीज़ों को, और आप अपने मन में ना अपने एक स्ट्रॉन्ग वॉल बना ली, एक दीवार सी बना ली है कि ये ऐसे ऐसे है, ये ऐसे ऐसे है। यहाँ पे आप लोगों से कहा जा रहा है कि give yourself another chance, अपने आप को एक दूसरा चांस भी दें, दोबारा से चीज़ों को ट्राई करें। देखो ये व्हील देखो, एक ये है, ये है, ये है, ये है, धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं, है ना। तो वो चीज़ यहाँ पे कही जा रही है ऑप्शन टू कि अब वैसे मैं बात ये मैं अभी ब्लॉकेजेस को थोड़ा सा रिमूव करने वाली बात कर रही थी, एंड इसके साथ ही यहाँ पे एट ऑफ कप्स का भी कार्ड आया है जो ये बता रहा है कि अपनी लाइफ में पुरानी चीज़ों को you know remove करो। अगर ऐसा है कुछ मैं आपको बोलूँ, जैसे आपका कोई रिलेशनशिप टूट गया लेकिन स्टिल आपने फोटोग्राफ्स रख रखे हैं, उनके लेटर्स रख रखे हैं, कुछ भी ऐसी चीज़ें हैं, उनको अपनी लाइफ में से निकालो, रिमूव करो, पुरानी चीज़ों से आगे बढ़ो। पुरानी चीज़ों से आगे बढ़ना, मूव ऑन करना आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फॉरगिव कर देना, माफ़ कर देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इन एनर्जी से बाहर निकलना आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ओवर थिंकिंग बंद करना आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जितना क्रिएटिव आप रहोगे उतना ही आपके लिए अच्छा रहेगा। देखो नेक्स्ट सेवेंटी टू आवर्स में डिसीज़न आपको लेना है, चूज़ आपको करना है। आप आगे बढ़ना चूज़ करते हो या आप इन्हीं एनर्जीज के साथ स्टक रहना पसंद करते हो। बिकॉज यहाँ पे पेज ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, नाइट किंग ऑफ सॉर्ड्स का कार्ड है, दी व्हील का कार्ड है, नाइट ऑफ कप्स का कार्ड है। तो आप लोग कुछ you know strong commitment ले सकते हो कि मुझे अब आगे ऐसे करना है। डिसिप्लिन अपनी लाइफ में आप लोग लेके आ सकते हो। कुछ चीज़ें आप लोग डिसाइड कर सकते हो कि मुझे अब डेली ग्रेटिट्यूड जर्नल लिखना है, मुझे अब ये मैनिफेस्टेशन टेक्निक अप्लाई करनी है, मैं डेली अब से सुबह शाम अफर्मेशन अपने लिए दिया करूँगी। ये चीज़ें मुझे यहाँ पे नज़र आ रही हैं। कुछ लोगों के लिए यहाँ पे ऐसा है ना कि आप लोग शायद अपने लिए किसी प्रपोजल का वेट कर रहे हो, आपकी कोई क्रश है और आप बहुत ज़्यादा चाहते हो कि आपका उनके साथ कनेक्शन जो है वो आगे बढ़े, चीज़ें जो हैं वो आगे बढ़े, शादी हो आपकी, लेकिन शायद वो जो रिलेशनशिप है वो स्टार्ट ही नहीं हो पा रही है, शुरू ही नहीं हो पा रही है, कहीं पे स्टार्ट भी हो गई तो कहीं पे अटक गई है और उसकी वजह से आपको ऐसा लग रहा है कि मेरी लाइफ भी अटक गई है। देखो चीज़ों को, पर्सनल चीज़ों को, प्रोफेशनल चीज़ों को थोड़ा अलग रखना सीखिए। आपको मैं सजेस्ट करूँगी प्लीज़ लॉ ऑफ अट्रैक्शन से रिलेटेड बुक्स को पढ़ें, the secret को पढ़ें, you can heal your life को पढ़ें, पावर ऑफ सबकॉन्शियस माइंड को पढ़ें and think grow and rich grow, I think यही है उसका नाम। कुछ ऐसी बुक्स को पढ़ें, अपने माइंड सेट को चेंज करना, अपने सबकॉन्शियस माइंड की प्रोग्रामिंग करना आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है, ठीक है।
ऑप्शन टू, देखो क्लियर कट बातों को करना सीखो। ऑप्शन टू, अगर किसी रिश्ते की वजह से आप उलझे पड़े हो, सामने वाला आपको नहीं बता रहा है, तो आप क्लियरली जाके उनसे पूछ लो। एटलीस्ट आपको क्लैरिटी तो मिलेगी ना कि आपको क्या करना है आगे। आप अपने मन में ही सिचुएशंस को बुनने जा रहे हो, कहानियों को बुनने जा रहे हो, क्लियरली बात करो, ठीक है। चलिए अभी देखते हैं यहाँ पे और क्या guidance है। Option two, oh my god, <laughs> moving on. और मैंने आप लोगों को यही मैसेज दिया कि मूव ऑन आप लोगों को करना पड़ेगा, चीज़ों से आगे आप लोगों को बढ़ना पड़ेगा, तभी आपकी लाइफ में सक्सेस आएगी। ये मैंने कार्ड निकाला था, मैंने यही निकाला था कि ये जो ब्लॉकेजेस आए हुए हैं ये किस तरीके से रिमूव होंगे, and the answer is moving on. Move on करना पड़ेगा। I know sometimes ये बहुत मुश्किल हो जाता है, लेकिन ज़िंदगी का तो नाम ही है ना बढ़ते रहना, है ना, तो आगे बढ़िए, ठीक है। ये चीज़ यहाँ पे कही जा रही है आप लोगों से। चूज़ वाइजली, <laughs> आपको चूज़ करना पड़ेगा। ये वही कार्ड है, मैंने कहा ना चूज़ आपने करना है, डिसीज़न आपने लेना है कि आपको क्या चाहिए, आपको क्या नहीं चाहिए, कौन सी चीज़ आपके लिए ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। हम्म, तो यहाँ पे भाई दिल और दिमाग को साथ में रखें और उसके साथ ही यहाँ पे चूज़ करें। कुछ लोगों को जैसे मैंने बोला कि उनकी लव लाइफ में प्रॉब्लम है, और ऐसा भी हो सकता है कि आपको पता हो कि रिलेशनशिप कभी हो ही नहीं सकता या चीज़ें कभी हो ही नहीं सकती, लेकिन फिर भी आप नहीं कर पा रहे हो वहाँ से मूव ऑन। आपको भी नहीं पता क्यों आप स्टक हो, क्यों ये सब कुछ हो रहा है, कुछ कर्मा है। देखो अगर कुछ कर्मा है आपका उनके साथ तो फिर आप you know ये फिर मूव ऑन करना बहुत मुश्किल हो जाता है। उस केस में फिर आपको होपोनोपोनो प्रेयर करनी पड़ेगी, <clears throat> ठीक है। हो ओपोनो ओपोनो प्रेयर के बारे में जानिए, रिसर्च करिए। हो ओपोनो ओपोनो एक हवाईयन टेक्निक है, ठीक है। आप इसके बारे में जानेंगे, सर्च करेंगे, आपको मिल जाएगा। इसमें बेसिकली फोर लाइंस होती हैं और इसमें हम you know इस तरीके से बोलते हैं कि please forgive me, I am sorry, I love you, I thank you. यानी कि मुझसे जो भी कुछ गलतियाँ हुई हैं या मेरा आपके साथ कोई भी अगर कार्मिक रिलेशन है, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिए। अगर मेरी वजह से कभी मैंने आपका दिल दुखाया, मेरी वजह से आपको दुख हुआ, कोई तकलीफ़ हुई, कुछ भी हुआ है, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिए। इस तरीके से किया जाता है और तब जाके वो जो कार्मिक you know जो इशू आ रहा है आपका उस पर्सन के साथ, वो तब रिजॉल्व होता है, तब आप वो डिटैच हो पाते हो।
कभी-कभी बहुत कुछ समझना भी पड़ता है और करना भी पड़ता है, ठीक है। तो कोई बात नहीं, सब कुछ हो जाएगा। आपको हिम्मत रखनी पड़ेगी ऑप्शन टू, ठीक है, और डिटर्मिनेशन कि मुझे अब आगे बढ़ना है, कोई भी शक्ति, कोई भी ताकत अब मुझे आगे बढ़ने से नहीं रोक सकती। द वेटिंग गेम, थोड़ा सा इंतज़ार करना पड़ेगा, ठीक है। हीलिंग जो है वो एक दिन में नहीं हो जाती है डियर। हीलिंग बहुत सारे लोग मुझसे पता है crystals लेके पूछते हैं कितने टाइम पे हो जाएगा ये हील। देखो जितना बड़ा ब्लॉकेज है, जितना बड़ा इशू है, उतना ही टाइम लगता है। <clears throat> मैं नहीं बता सकती क्योंकि कोई मशीन नहीं है चेक करने की कि आपका इशू कितना बड़ा है, कितनी बड़ी प्रॉब्लम है, है ना। तो इट टेक्स टाइम, आपको पेशेंस रखना पड़ेगा, धैर्य रखना पड़ेगा, हिम्मत रखनी पड़ेगी ऑप्शन टू, लेकिन सब कुछ अच्छा हो जाएगा, ठीक है। पॉजिटिव रहिए। यहाँ से देखते हैं क्या guidance है option two. Tree wisdom, this tree dryad will help you navigate through your current situation. Her flute can reveal insights and answers through sound, through the sound it makes. Okay, so यहाँ पे ट्री, अगर आपके घर के आसपास ऐसा है कि कोई ट्री है या बचपन से ऐसा है कि कोई ट्री आपको बहुत पसंद है, आप उसके पास जाइए। वहाँ पे देखो ट्रीज़ में पता है बहुत हीलिंग एनर्जी होती है क्योंकि वो बहुत सालों से एक जगह पे हैं, बहुत कुछ उन्होंने देखा है, उनकी जो रूट्स हैं वो डायरेक्टली अर्थ से कनेक्टेड हैं। तो ट्रीज़ में बहुत सारी हीलिंग एनर्जी होती है। आप जाके ट्री को हग करके खड़े हो जाइए दो मिनट के लिए एंड आपको ऐसा लगेगा कि जैसे यू नो बहुत हीलिंग मिल गई हो, जैसे कितना दिल से बोझ सा हल्का हो गया हो। आप करके देखिएगा, वापस आके मुझे बताना, ठीक है। तो यहाँ पे ट्रीज़ के साथ कनेक्ट करिए, नेचर के साथ कनेक्ट करिए, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। शाइन फ्रॉम विद इन, ये भी ऑप्शन फर्स्ट में था। I don't know, option first की भी रीडिंग एक बार आप लोग देख लेना क्योंकि काफ़ी सारे कार्ड्स जो हैं वो रिपीट हुए हैं यहाँ पे। ओके, सो एक बार ही ऑप्शन फर्स्ट भी देख लेना, हो सकता है कुछ मैसेजेस वहाँ पे भी आप लोगों के लिए हों। Looks are only skin deep, true beauty shines from within and it's time for you to shine. This is a time for self acceptance and for revealing your true beauty. तो यहाँ पे वही कहा जा रहा है कि जो सच्ची सुंदरता होती है भाई वो अंदर से होती है। आपकी सोल कितनी सुंदर है, आप कितने सुंदर हो, आपके थॉट्स कितने सुंदर हैं। ये जो टाइम है वो शाइन करने का है, ठीक है। हार्ट चक्रा अवेकनिंग मैं बहुत सारे लोगों के लिए यहाँ पे देख रही हूँ। आप रोज़ क्वार्ट्स के साथ, आप green aventurine, rose quartz and green aventurine, मैं, मैंने आज नहीं पहने हैं, rose quartz and green aventurine मैं दिखाती हूँ, आपने देखे होंगे। Rose quartz and green aventurine, आप इन दोनों crystals के साथ काम करिए, आप इनके ब्रेसलेट पहनिए या आप इनके स्टोन्स लीजिए, इसके साथ आप अपनी हीलिंग करिए, इसके साथ आप मेडिटेशन करिए, ये आपके लिए बहुत अच्छे रहेंगे, ठीक है। हार्ट चक्रा हीलिंग आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है। <clears throat> यहाँ से और देखते हैं लास्ट क्या guidance है ऑप्शन टू।
Choose a new direction. यहाँ पे एंजल्स की तरफ से मैसेज है आप लोगों के लिए ऑप्शन टू कि चूज़ ए न्यू डायरेक्शन, अपने लिए एक नई दिशा को चूज़ करें। जहाँ पे आप हो इस सिचुएशन में शायद आपको कुछ भी नहीं मिलेगा, मूव ऑन करो, एक नई डायरेक्शन को चूज़ करो, ठीक है। नो, यहाँ पे नो है। स्टिल कुछ लोग होप लगा के बैठे हैं उस चीज़ से जहाँ पे उनको रिजल्ट नहीं मिलेगा। ये दोनों कार्ड यही कह रहे हैं कि आगे बढ़ो, मूव ऑन करो। एक देखो यहाँ पे ये कार्ड्स, पता है अगर मैं कुछ भी एक्सप्रेस नहीं करूँ, मैं कुछ भी नहीं बोलूँ, अपने आप में चीख चीख कर बोल रहे हैं। Moving on, choose a new direction, no, choose wisely. ये सब कार्ड मतलब जस्ट आपको लिफ्ट अप करने के लिए आए हैं कि आप सही डायरेक्शन को अपनी लाइफ में चूज़ कर लें। हम्म सो ऑप्शन टू, अगर कोई आपको हील कर सकता है तो वो आप खुद हो। हम्म कुछ डिसीजंस यहाँ पे लेने हैं, कुछ चेंजेस यहाँ पे आप लोगों को करने हैं, हिम्मत रखनी है, स्ट्रांगली बोल्डली यहाँ पे डिसीजन लेने हैं। ओके, सो ये है आप लोगों की reading option two. God bless you. मैं प्रेयर करूँगी आप लोगों के लिए कि आप सब लोग खुश रहें, सुखी रहें, स्वस्थ रहें और ये जो भी आपकी लाइफ में प्रॉब्लम वाला जो भी फेज चल रहा है जल्दी से गुजर गुजर जाए, खुशियाँ आपकी लाइफ में आए। ओके, सो मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट रीडिंग में। ये रीडिंग अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें, अपना फीडबैक भी मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। एंड अगर आप लोग crystals परचेज़ करना चाहते हो, personal readings लेना चाहते हो तो आप मुझे Instagram पे कनेक्ट कर सकते हो या फिर आप मुझे मेल कर सकते हो। दोनों के ही लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। एंड स्कैमर से सावधान रहें, मैं अपना नंबर कभी भी कमेंट बॉक्स में शेयर नहीं करती हूँ। So bye.